तारीख थी 19 मई 1884, जहाँ पर क्या है साउथ एम्पटन इंग्लैंड से लेकर के एक शिप चलती है जो कि सिडनी ऑस्ट्रेलिया तक जाती है, जिसमें क्या है शिप के अंतर्गत चार क्रू मेंबर होते हैं, ठीक है, चार लोग होते हैं। उनके नाम होते हैं Tom Dudley, captain Stephen Brooks और रिचर्ड पार्कर। रिचर्ड पार्कर जो है एक कैबिन बॉय होता है जिसकी उम्र सत्रह साल है। हाँ जी, हम बात कर रहे हैं R V Dudley and Stephen case की, जिसे हम जनरली नाम से जानते हैं the life boat case. इसका फुल नाम है Her Majesty the Queen versus Tom Dudley and Edward Stephen, जो कि 1884 का केस है। तो केस में वापस आते हैं जहाँ पर क्या है चार लोग जो है एक शिप के अंदर बैठ के जाते हैं साउथ एम्पटन इंग्लैंड से सिडनी ऑस्ट्रेलिया की तरफ। जाते जाते पाँच जुलाई हो जाती है। पाँच जुलाई 1884 को एक घटना घटती है the Cape of Good Hope में, जो कि साउथ अफ्रीका की एक जगह है। वहाँ पर क्या है एक तूफान आने लगता है, बैड वेदर कंडीशन हो जाती है और उस तूफान के अंतर्गत क्या है उन लोगों की शिप जो है तबाह हो जाती है। अब तबाह के कारण वो एक लाइफ बोट होती है, वो सब लोग लाइफ बोट की तरफ भागते हैं। उनमें से एक पर्सन कैप्टन स्टीफन जो कि दो डिब्बे लेकर के वो दो डिब्बे लेकर के लाइफ बोट के अंतर्गत बैठता है। जो दो डिब्बे होते हैं वो होते हैं सलजम के, जिसे वो खा के जो है आगे की अपनी सर्वाइवल जो है जीते हैं। बाकी लोग नहीं उठा पाते क्योंकि सब चीज़ जो है डूब चुकी होती है, हो चुकी होती है, तबाह हो चुकी होती है, ठीक है। सिर्फ दो ही डिब्बे उनकी बोट में, लाइफ बोट में होते हैं। अब लहरों की बहव में जाते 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 एक हज़ार किलोमीटर दूर ज़मीन से वो काफ़ी दूर निकल चुके होते हैं, तबाह हो चुकी होती है, कोई सपोर्ट नहीं होता ताकि कॉल्स कर सके, कोई भी हमें जो है इमरजेंसी हेल्प जो है उन्हें प्रोवाइड करा सके। अब ऐसे में क्या होता है, वो लोग तीन दिन तक तो सलजम खा खा करके कैसे अपना जो है दिनचर्या जो है चला लेते हैं। चौथे दिन क्या करते हैं, वो एक कछुए को पकड़ लेते हैं, जिसमें क्या है उसे फ्राई करके जो है खा लेते हैं। अब चार दिन तक तो वो अपना सर्वाइवल कर लेते हैं, लेकिन अगले आने वाले सात दिन तक वो कुछ नहीं खा पाते, कुछ नहीं पी पाते, क्योंकि जो है उनके पास कुछ भी चीज़ नहीं होती। समुद्र का पानी पी नहीं सकते क्योंकि खारा ऊपर से और वो बीमार हो जाएंगे। अब ऐसी कंडीशन के साथ वो लोग हद से ज़्यादा कमज़ोर हो जाते हैं, फिजिकल वीकनेस और मेंटल वीकनेस उनके अंदर काफ़ी हो जाती है। रिचर्ड पार्कर जो कि सत्रह साल का एक क्रू बॉय है, वो उसकी हालत सबसे ज़्यादा ख़राब हो जाती है उन अनदर तीन मेंबर्स के क्रू मेंबर्स को छोड़ के। जो हमारा रिचर्ड पार्कर है उसकी हालत काफ़ी हद से ज़्यादा ख़राब होने के कारण उनमें से एक पर्सन खड़ा होता है जिसका नाम होता है टॉम Dudley. वो कहता है कि अगर हमारे पास अगर आ, कल तक कोई सपोर्ट नहीं आती, कोई भी हमारा हेल्प करने नहीं आता, तो हम में से किसी एक पर्सन को अपना सेक्रीफाइस देना होगा ताकि क्या है हम उसका मीट खा करके क्या है अपना जो है आगे का सर्वाइवल जी सकें, जब तक होप है कि कोई पर्सन हमें आकर के जो है हेल्प नहीं कर देता। अब वो ऐसा कहने के बाद वो देखते हैं कि उनमें से दो पर्सन जो हैं, जो कि नाम है टॉम Dudley और कैप्टन स्टीफन, ये दोनों मिलकर के एक प्लान बनाते हैं कि हम जो है रिचर्ड पार्कर को मार देते हैं क्योंकि वो सबसे छोटा है और कोई दिक्कत भी नहीं होगी, ठीक है। तो वो क्या करते हैं, सोचते हैं कि हम उसे मार देते हैं ताकि हम क्या अपना सर्वाइवल जो है जी सके। रात होते ही वो भगवान से दुआ करते हैं, माफ़ी मांगते हैं कि हमने जो है गलती कर कर रहे हैं, हम उसे मार रहे हैं, लेकिन ये हमारा ज़रूरी है, ऐसे करके माफ़ी मांग के उसका गला काट देते हैं रिचर्ड पार्कर का। अब उसका मीट खाते हैं चार दिन तक। मीट खाने के बाद एक जर्मन शिप आती है और वो उन्हें देखती है और उन्हें देखने के बाद पकड़ती है और फिर उनके बाद क्या है और देखती है कि उनकी फिजिकल वीकनेस और मेंटल वीकनेस काफ़ी हद से ज़्यादा ख़राब हो चुकी है। साथ ही साथ वो जो लाइफ सपोर्ट बोर्ड थी उसमें एक पर्सन की डेड बॉडी भी पड़ी है, मतलब लाश पड़ी है, जो कि मीट वीट थोड़ा बहुत पड़ा है तो देख लेते हैं। अब वो इस चीज़ को देखते हुए वो पहुँचते हैं अपनी जर्मन पुलिस के पास और वो उन्हें सौंप देते हैं। अब भाई murder का केस है तो कोर्ट में तो जाना ही है, तो वो चला जाता है हमारा कोर्ट में ट्रायल। अब ट्रायल होने के बाद वो उसमें अपना जो भी है, जो भी सिचुएशन होती है वो सब बता देते हैं। अब इसमें कुछ डिफेंसेस दिए जाते हैं, तीन मुख्य डिफेंसेस दिए जाते हैं। सबसे पहला डिफेंस होता है कि सर जी इनकी necessity थी। necessity ऐसे कि अगर वो उस पर्सन को नहीं मारते तो वो भी पर्सन जो है मर जाते, वो जो तीन पर्सन बचे हैं वो नहीं बच पाते। necessity का रूल ये कहता है, डॉक्ट्राइन ऑफ necessity, वो ये कहता है कि अगर किसी पर्सन को कोई necessity है किसी चीज़ के लिए, सर्वाइवल के लिए, तो वो ऐसा काम कर सकता है जो कि आ, कम हानिकारक है। एक कहावत है कि ज़्यादा नुकसान होने से अच्छा कम नुकसान हो जाए, तो उसी चीज़ को फॉलो करते हुए डॉक्ट्राइन ऑफ necessity वर्क करती है। साथ ही साथ दूसरा डिफेंस ये दिया जाता है कि सर अगर वो उस पर्सन को नहीं मारते तो वो ऑलरेडी मरते ही मरता। टॉम Dudley और कैप्टन स्टीफन के द्वारा जो निर्णय लिया गया था उसे रिचर्ड पार्कर को मारने का, अगर वो नहीं करते तो वो जो हमारा रिचर्ड पार्कर था उसकी तबीयत इतनी ख़राब हो चुकी थी कि वो अपने आप ही जो है अगले दिन मर जाता। लेकिन अगर वो उसको उसी दिन नहीं मारते तो वो सब लोग भी उसी के साथ साथ मर जाते। उसकी काफ़ी तबीयत ख़राब थी तो जो है उसको मारना सही लगा। इसी के साथ साथ तीसरा डिफेंस ये लिया था, ये जो तीन मुख्य डिफेंस है ना ये बहुत ही इंपॉर्टेंट थे, इसके अलावा और भी लिए गए थे लेकिन तीन इंपॉर्टेंट थे। तीसरा डिफेंस ये था कि sir custom of the sea, यानी कि सी का एक सिद्धांत है, समुद्र का एक सिद्धांत है कि अगर कोई भी necessity का कोई भी जरिया नहीं है तुम्हारे पास, ना खाना है ना पानी है, तो तुम ऐसे में क्या है cannibalism जो है कर सकते हो। cannibalism मतलब किसी इंसान को मार के खाना, उसका मीट खाना, तो cannibalism आता है। तो ऐसे में क्या है वो अलाउ है, आप कर सकते हो, ऐसे में कोई पनिश नहीं होगा आपको, ठीक है। जब ये सब चीज़ें सुनी कोर्ट ने, और क्या है कि अब कोर्ट के पास ये मैटर आ गया था कि क्या ये murder है या नहीं है। बहुत इसी के साथ साथ बहुत से लोगों का भी सिंपैथी थी उन लोगों के साथ, उन तीन लोगों के साथ, कि उन्होंने जो किया सही किया। प्लेंटिफ का ये भी कहना था, था कि आ, अगर किसी को मारना ही है तो उसकी आप, मतलब कि ऐसे किसी को मार सकते हो, उसकी भी तो फैमिली है, आ, तुम हो सकता है किसी और को मार देते, है ना, खुद मर जाते, ऐसा भी बोला था प्लेंटिफ ने, लेकिन वो ज़्यादा इंपॉर्टेंस नहीं देता तो इसलिए छोड़ो। तो लोअर कोर्ट का ये डिफेंस अराइज हो रहा था, मतलब कन्फ्लिक्ट अराइज हो रहा था कि क्या ये murder है या नहीं, बहुत से विवाद हो रहे थे, पब्लिक का भी सपोर्ट था, काफ़ी पब्लिक का। कहते हैं ना कि आ, जब ज़्यादा पब्लिक चाहे तो वो चीज़ सही ही होती है। अब क्या है, कोर्ट के ऊपर बड़ी सी बर्डन आ गया और दिक्कतें आने लगी, तो उसने क्या करा, ये अपना ट्रांसफ़र कर दिया हायर कोर्ट को, High Court of Justice थी, जिसमें क्या है 1884 को जो है ये केस आया था सन 1884 में, जिसमें क्या है पांच क्वीन बेंच की जो है जज हुई थी, जिसे हम क्वीन बेंच डिवीज़न के नाम से भी जानते हैं। तो पांच बेंच उसमें बैठी गई थी और उसमें बहुत से जो है ट्रायल चला और बहुत से जो है आर्ग्यूमेंट हुए। काफ़ी आर्ग्यूमेंट होने के बाद जो है जुडिशरी का वहाँ पे डिसीजन आया कि it is a clear cut of murder, यानी कि ये खून है। अब उन्होंने जो ये murder का जो बोला गया उनके रीज़न भी दिए कि अगर किसी पर्सन को जो है नेसेसिटी थी कि अगर murder करना है तो वो अपनी जान दे करके दूसरे लोगों की जान बचा ले, ठीक है। दूसरा साथ कि किसी भी पर्सन को यह हक नहीं है कि वो दूसरे पर्सन को मारे, ठीक है। अब तो वैसे मॉडर्न टाइम में भी देखा जाए तो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन भी प्रोटेक्ट करता है कि कोई पर्सन जो है दूसरे पर्सन के राइट का वायलेशन ना करे, ठीक है। तो ये जो है कुछ इंपॉर्टेंट जो है रीज़न दिए थे जुडिशरी ने, और जो वो तीन पर्सन थे उनको murder की सज़ा दी, जिसमें क्या है कैपिटल पनिशमेंट की उनको सज़ा थी। उनके ऊपर क्या है उन्होंने अपील भी किया था क्वीन बेंच के अंतर्गत, जिसमें क्या है क्वीन बेंच ने उनकी कैपिटल पनिशमेंट को लाइफ इम्प्रिजनमेंट में बदल दिया था। अब वो क्या है अपनी पूरी ज़िंदगी लाइफ इम्प्रिजनमेंट में गुजारेंगे। सो ये था हमारा केस। अगर आपको कोई भी कंफ्यूजन रहती है, कोई भी कंफ्लिक्ट अराइज होता है तो आप जो है कमेंट कर सकते हो, हम आपकी समस्या को सुनेंगे और इम्प्रूव करेंगे कि आगे से ये प्रॉब्लम ना हो। तब तक के लिए बाय बाय, thank you, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।